हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा होगा, आप देख करके ही समझ गए होंगे कि ये वीडियो किसके ऊपर है। अगर गलती से किसी Diesel Car पे पेट्रोल चली जाए या फिर किसी Petrol Car पे डीजल डल जाए उसके फ्यूल टैंक पे, गलती से हमने डलवा लिया तो आखिर क्या प्रॉब्लम होगा, क्या हो जाएगा और ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना पड़ेगा। ये बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है जो हर किसी के दिमाग में आता है, खासकर जो गाड़ी चलाते हैं उनके दिमाग में तो आता ही है। इनफैक्ट मेरे भी दिमाग में ये क्वेश्चन आया था। इस चीज़ को समझने के लिए सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है कि आखिर पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन कैसे काम करते हैं। तो दोनों का बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले बात करते हैं हम पेट्रोल इंजन की। पेट्रोल इंजन में क्या होता है, उसके इंजन में स्पार्क प्लग होता है, है ना। और उसमें क्या होता है, पेट्रोल और एयर का जो मिक्सचर है वो मिक्स होकर के इंजन के सिलेंडर में आता है और वहाँ पर क्या होता है, पेट्रोल बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है। वॉलेटाइल होता है जिसकी वजह से वो बहुत जल्दी वेपोराइज हो जाता है और एयर के साथ मिक्स हो जाता है, जिसकी वजह से स्पार्क प्लग की हल्की सी चिंगारी से वो बर्न हो जाता है काफ़ी अच्छे से, जिसकी वजह से पिस्टन का मूवमेंट होता है अप एंड डाउन और आपकी इंजन जो है वो स्टार्ट हो जाती है, चलने लगती है। अब हम बात करते हैं डीजल इंजन की। तो डीजल इंजन में क्या होता है, जहां पर पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग यूज़ किया जाता है, यहाँ पर फ्यूल इंजेक्टर को यूज़ किया जाता है। फ्यूल इंजेक्टर क्या करती है, फ्यूल टैंक से फ्यूल को लेती है, यानी कि डीजल को लेती है और वहाँ पर सिलेंडर के अंदर में स्प्रे करती है बहुत ही हाई वेलोसिटी में और छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स को स्प्रे करती है, यानी कि छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स कर देती है डीजल्स के। तो अब यहाँ पे ये डाउट आता है कि आखिर खाली स्प्रे कर देने से वहाँ पे कंबशन कैसे होगा, कैसे वहाँ पे आग लगेगा, क्योंकि पेट्रोल इंजन में तो हम स्पार्क प्लग को यूज करते हैं जो कि वहाँ पे स्पार्क प्रोड्यूस करता है। तो डीजल की एक प्रॉपर्टी होती है कि डीजल का जो सेल्फ इग्निशन पॉइंट होता है वो लो होता है। 210 डिग्री सेंटीग्रेड पे डीजल अपने आप ही कंबशन यानी कि बर्न होने लग जाती है। डीजल की इसी प्रॉपर्टी को यूज किया जाता है वहां पर कंबशन के लिए और वही इसके लिए मददगार होती है, क्योंकि जब फ्यूल को इंजेक्ट किया जाता है सिलेंडर में, उस समय वहां पर का प्रेशर जो है और टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से वहां पर कंबशन होता है और पावर स्ट्रोक मिलता है, जिससे कि आपकी इंजन चलने लगती है। तो दोनों इंजन को उसके फ्यूल के हिसाब से ही डिजाइन किया गया है, पेट्रोल इंजन को पेट्रोल के हिसाब से, डीजल इंजन को डीजल के हिसाब से। तो सबसे पहला केस, अगर हम पेट्रोल डाल देते हैं गलती से डीजल इंजन में तो क्या होगा? तो इससे होगा ये कि आपका जो कंबशन प्रोसेस है इंजन का वो पूरा एबनॉर्मल हो जाएगा, यानी कि डिस्टर्ब हो जाएगा। और ऐसा इसलिए होगा क्योंकि पेट्रोल जो होता है वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है, बहुत जल्दी से वो मिक्स हो जाएगा एयर के साथ और कंप्रेशन स्ट्रोक के दौरान पिस्टन के टॉप डेड सेंटर में पहुंचने से पहले ही वहां पे बर्निंग हो जाएगी, यानी कि कंबशन हो जाएगा, जिससे कि क्या होगा, नॉकिंग होगी, यानी कि नॉकिंग की प्रॉब्लम होगी। नॉकिंग यानी कि एबनॉर्मल साउंड आएगा आपके इंजन से, बहुत ज़्यादा इंजन में वाइब्रेशन जनरेट होगा, हीट भी होगा, यानी कि आपकी गाड़ी के इंजन का साउंड अचानक से बढ़ जाएगा, है ना। इंजन के पिस्टन पर एक्सेस फोर्स लगेगा यहाँ पर, क्योंकि देखिए पिस्टन अपवर्ड मूव कर रहा है लेकिन उससे पहले वहां पर हो चुका है कंबशन, और कंबशन जो हुआ है वो फोर्स करेगा पिस्टन को डाउनवर्ड डायरेक्शन में, लेकिन उस समय पिस्टन का मोशन अपवर्ड की तरफ है, यानी कि टॉप डेड सेंटर की तरफ है, जिससे कि ये दोनों आपस में टकराएंगे और आपके पिस्टन में एक्सेस, एक्सेसिव फोर्स लगेगा, जिसकी वजह से नॉकिंग होगा, वाइब्रेशन ज़्यादा जनरेट होगा, आपका पिस्टन डैमेज होगा, उसके पिस्टन रिंग्स डैमेज होंगे। तो ये आपके डीजल इंजन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होगा अगर आप उसमें पेट्रोल को यूज़ करते हैं तो। अगर गलती से आपने ऐसा कर दिया है तो आप क्या करें, आपको नज़दीकी सर्विस सेंटर में जाना है और सर्विस सेंटर में जा करके आपको क्या करना है, आपके फ्यूल टैंक को पूरा खाली कर देना है। पूरा खाली करने के बाद में फिर आपको उस टैंक में डीजल भर देना है, यानी कि पेट्रोल को आपको जो मिक्सचर है पेट्रोल और डीजल का उसको पूरा बाहर निकाल देना है, उसके बाद आपको डीजल डालना है। तो अब हम बात करते हैं दूसरे केस के बारे में। दूसरा केस ये है कि जब हमने पेट्रोल इंजन में डीजल डाल दिया है गलती से उसके टैंक में, तब क्या होगा। तो ये क्या होगा, आपका जो डीजल और पेट्रोल का मिक्सचर है वो इंजन में जब एंटर करेगा तो ये आपके स्पार्क प्लग्स को और इंजेक्टर के नोजल्स को जैमिंग करने लगेगा। देखिए आजकल के जो पेट्रोल इंजन जो कार में यूज़ होते हैं उसमें भी इंजेक्टर का ही इस्तेमाल किया जाता है कार्बोरेटर की जगह, है ना। तो इंजेक्टर के नोजल्स को जाम कर देंगे और आपका जो स्पार्क प्लग है उसमें भी जैमिंग कर देंगे, है ना। तो आपकी इंजन जो है वो बंद हो जाएगी, यानी कि गाड़ी आपकी चल नहीं पाएगी। अगर गलती से आपकी इंजन स्टार्ट भी हो जाती है तो फिर वहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगे, जैसे कि कंबशन प्रॉपरली नहीं होगा, नॉकिंग होगी और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएंगे। अब अगर ऐसा हो गया है, आपने गलती से डाल दिया है अपने पेट्रोल इंजन में डीजल, तो अब आपको करना क्या है, आपको क्या करना है, देखिए आपको जैसे ही पता चल गया है आपको अपने इंजन को ऑफ कर देना है, यानी कि इंजन को चालू नहीं करना है आपको, है ना। और आपको अपनी गाड़ी को टो करके ले जाना है किसी भी सर्विस सेंटर पर, है ना, आसपास में, और पूरा उसका टैंक को आपको खाली कर देना है, जो जितना भी मिक्स फ्यूल है उसको बाहर निकाल देना है। बाहर निकाल करके फिर उसमें पेट्रोल डाल देना है, उसके बाद आपको गाड़ी चलाना है। क्योंकि अगर आपके पेट्रोल इंजन में डीजल डल चुका है और आप उसे चलाएंगे, जितना ज़्यादा चलाएंगे आपके इंजन में उतना ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ते जाएगा। जितना ज़्यादा देर तक आप चला लेंगे उतने ज़्यादा जामिंग होगी, उतने ज़्यादा ही प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।